booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। सरिता को पढ़ना पसंद नहीं है, लेकिन जब उसने कक्षा में निबंध सुनाया तो सब दंग रह गए। शिक्षिका ने सरिता को क्या कहा, जानने के लिए सुनते हैं कहानी निबंध की कॉपी। कहानी लिखी है Alka Ranade, चित्रांकन Ajit Narayan, प्रकाशन Pratham Education Foundation. कहानी का वाचन Asawari Doshi. सरिता को किताबें पढ़ने से ज्यादा खेलना अच्छा लगता था। बातें करने के लिए भी वो हमेशा तैयार रहती थी, लेकिन पढ़ना और लिखना ना बाबा ना। इसलिए सरिता को अपनी निबंध की कॉपी से गहरी शत्रुता थी। उस दिन सभी विद्यार्थी शिक्षिका को अपना निबंध सुनाने वाले थे। सरिता हमेशा की तरह भूल गई थी कि उसे भी निबंध लिखना था। अब लेकिन सरिता घबराई नहीं। अपनी बारी आने पर उसने एक बार शिक्षिका की ओर देखा और खड़ी हो गई। उसने कॉपी हाथ में पकड़ी और निबंध सुनाने लगी। शिक्षिका आश्चर्य से सुनती रही। कक्षा के अन्य विद्यार्थी भी दंग रह गए। सरिता के निबंध में लिखी बातों में तो बहुत मजा आ रहा था। अचानक उसकी दौड़ती गाड़ी रुक गई। शिक्षिका को शक हुआ। उन्होंने कहा, कॉपी इधर लाना। सरिता ने कॉपी शिक्षिका को दे दी। शिक्षिका का शक सही निकला। कॉपी का पन्ना कोरा था। सरिता ने मन ही मन डांट खाने की तैयारी कर ली, मगर हुआ कुछ और। शिक्षिका ने कहा, इतना सारा मन में रखती हो तो उसे कागज पर क्यों नहीं उतार देती? सरिता को झटका लगा। अरे ये तो सोचा ही नहीं, उसके मुंह से निकला। तो अगर आप भी सिर्फ सोचते हो मगर लिख नहीं पाते हो तो ये बात जरूर याद रखना। सोच सकते हो तो लिख तो जरूर पाओगे। ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए booksthatspeak ये हमारे चैनल पर जरूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website है W W W dot books that speak dot com. तो मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।